A very good morning to all of you. Twenty first April 2024 आज 3:20 पे हुई थी मेरी सुबह। राह संघर्ष की जो चलता है वो ही संसार को बदलता है। जिसने रातों से जंग जीती है सुबह सूर्य बनकर वही चमकता है। ये तो हम सब जानते हैं कि जीवन में सफलता पाने के लिए कड़ी मेहनत करना बहुत ज़रूरी होता है। सफलता का कोई भी शॉर्टकट नहीं होता है, लेकिन वो कड़ी मेहनत करने के लिए मोटिवेशन चाहिए होता है। लेकिन कहीं ना कहीं मोटिवेशन ना बोल के मैं इसको डिसिप्लिन ज़रूर बोलूँगी, क्योंकि हमें मोटिवेशन तो Motivate तो रहना ही हमें चाहिए, लेकिन साथ के साथ डिसिप्लिन में भी रहना चाहिए। लेकिन क्या ज़रूरी है हर टाइम हमारे लिए वो डिसिप्लिन मेंटेन कर पाना? क्या डिसिप्लिन इतना रिजिड होना चाहिए कि, कि हमने एक टाइम टेबल बना लिया पूरे साल के लिए कि हमें डेली के बारह घंटे पढ़ना है तो हम बारह घंटे पढ़ेंगे? नहीं, ऐसा कभी भी किसी के साथ भी नहीं हो सकता। आप ना डेली के डेली बारह घंटे पढ़ाई नहीं कर सकते, डेली आप एक रूटीन मेंटेन कर ही नहीं सकते। साल के तीन सौ पैंसठ दिन आपके कैसे जाने वाले हैं, एक एक दिन आपका अलग होगा और आप सोच भी नहीं सकते कि वो दिन कैसे अलग होगा, क्योंकि हर दिन एक नई चुनौती लेके आता है। हर दिन में आपके लिए अलग अलग चीज़ें होती हैं करने के लिए। तो आप, आप ना 365 डेज़ का टाइम टेबल एक साथ नहीं बना सकते। और कहीं ना कहीं मेरे Motivate रहने की यही एक वजह है कि मैंने अपने टाइम टेबल को बिल्कुल भी रिजिड नहीं रखा है। जैसे कि आज के दिन में मैं आपको बताने वाली हूँ, जैसे आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आते हैं ना कि हमारी पढ़ाई नहीं होती, टारगेट पूरे नहीं होते तो हम डिमोटिवेट हो जाते हैं। मेरे साथ भी ऐसा बहुत बार होता है, सुबह तीन तीन बजे उठ के भी जब टारगेट पूरे नहीं हो पाते हैं तो क्या मैं डिमोटिवेट हो जाती हूँ? नहीं, ऐसा बहुत बार हुआ है कि मैं सुबह तीन बजे उठी हूँ और मेरी आठ घंटे भी पढ़ाई भी नहीं हुई, या फिर आप मान के चलिए कि क्या पता छः घंटे भी पढ़ाई ना हुई हो। तो बहुत बार ऐसा होता है, टारगेट हम बना लेते हैं आठ घंटे का, लेकिन पढ़ाई होती है चार घंटे। तो क्या हमें डिमोटिवेट हो जाना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं, हमें डिमोटिवेट नहीं होना चाहिए। लेकिन वो मोटिवेशन बनाए रखने के लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी हैं वो मैं आपको बताती हूँ कि जैसे आपका कोई भी टारगेट है वो लॉन्ग टर्म होगा, या, यानी कि हम ये तो सोच नहीं सकते कि एक महीने में दो महीने में हम कोई एग्ज़ाम क्लियर कर लेंगे। आज के टाइम में वो भी कोई गवर्नमेंट अच्छा किस्म का एग्ज़ाम, तो हमारा लॉन्ग टारगेट रहता है। तो हमें कभी भी रिजिड टाइम टेबल नहीं बनाना, पहली बात तो। दूसरी बात, खुद को ना थोड़े थोड़े से ना मतलब खुशियाँ देनी है। जैसे लाइक आज क्या होने वाला है कि मैं ना मतलब घर की साफ़ सफाई तो मेरी डेली चलती रहती है कुछ ना कुछ, लेकिन साथ के साथ आज मैं किसी पार्टी में जाने वाली हूँ। आप सोचेंगे यूपीएससी की तैयारी कर रही है और पार्टी, जी हाँ, पार्टी इन द सेंस ऐसी कोई हाई फाई पार्टी नहीं, जस्ट एक मेरी फ्रेंड है, वो यहाँ चंडीगढ़ में पहले रहते थे हमारे पास में ही, वो चले गए थे कहीं पे ट्रांसफ़र होके वापस यहाँ पे आए हैं, तो उनकी वेलकम पार्टी है। तो हम चार पांच फ्रेंड मिलके एक पार्टी कर रहे हैं उनके लिए, और वो हमें पार्टी दे रही है, हम उनके लिए केक कटिंग करवा रहे हैं। एक सिंपल सी ये पार्टी है।
तो जब इस पार्टी में जाना था तो उस टाइम तक मुझे ये नहीं पता था कि आज मेरी सिस्टर भी आने वाली है, कि मेरा इवनिंग में भी टाइम फिर उस हिसाब से कट हो जाएगा। लेकिन तो क्या मैं मतलब मुझे ना खुशी हुई इस बात की कि ठीक है मैंने एंजॉय किया। और वो पार्टी में आप देखेंगे कि मैं एक बजे के आसपास जाऊंगी और मैं पाँच बजे के आसपास आऊँगी, तो चार घंटे की वो पार्टी रहने वाली है हमारी। और आज सुबह सुबह भी मैंने क्लीनिंग भी की है, फिर कुकिंग में मैंने वो भी बनाया है, क्या कहते हैं, दही भल्ला। और चूंकि हाउस हेल्पर मेरी हेल्प करती है, लेकिन फिर भी अगर आप एक बार किचन में चले जाओ तो आपका टाइम तो वहाँ पे लगता ही है। तो मैं आपको ना बस ये बताना चाह रही हूँ, ज़्यादा कंफ्यूज ना करके, कि पूरा दिन एंजॉय करके और किसी दिन कम पढ़ाई करके भी हम Motivate रह सकते हैं। लेकिन क्या मैं इतना Motivate तब भी रह पाती जब मैं सुबह के छः सात बजे उठती, उठते ही मैं अपना क्लीनिंग में लग जाती या फिर खाना जो प्रिपेयर करना है उसमें लग जाती, फिर मैं पार्टी में चली जाती, फिर इवनिंग में मेरी सिस्टर आ जाती। मतलब वो पूरा दिन अगर मैं सुबह नहीं उठती तो कहीं ना कहीं फिर डिमोटिवेट मैं जरूर हो जाती, क्योंकि मुझे लगता है कि आज का दिन मेरा बिल्कुल एकदम जीरो डे चला गया। यानी कि मैं फिर दिन में अपने लिए एक घंटा डेढ़ घंटा भी नहीं निकाल पाती, क्योंकि आज बहुत सारे काम हुए हैं, सुबह क्लीनिंग का, फिर कुकिंग का, फिर बाहर हम मार्केट भी गए हैं, उसके बाद मैं पार्टी में गई हूँ, उसके बाद रात को सिस्टर आई हैं तो उनके साथ भी बहुत सारी बातें, बहुत सारी गपशप, बच्चों के साथ खेलना। लेकिन इसी बीच मुझे खुशी इस बात की थी कि पूरा दिन इतना हेक्टिक होते हुए भी मैं अपनी पढ़ाई को डिवोट कर पाई टाइम। और सबसे मेन मेरा Motivate होने की वजह है मेरा सुबह जल्दी उठना। और जब मैं सुबह जल्दी उठ के अपना जो सपना है ना उसको जी लेती हूँ ना, उसके बाद पूरा दिन कितनी भी मुश्किल आए, ऐसा नहीं है कि मेरा सारा दिन जैसे हाउस हेल्पर्स हैं तो मेरे को बस पढ़ाई के लिए मिलता है, नहीं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो हमें टैकल करनी पड़ती हैं, घर की जिम्मेदारियां होती हैं। आप घर की जिम्मेदारियों से कभी भी भाग नहीं सकते शादी के बाद, चाहे आप कितनी ही हाउस हेल्पर रख लें। लेकिन जैसे आप लोग बोलते हैं ना कि हमारे टारगेट पूरे नहीं हो पाते, हम डिमोटिवेट हो जाते हैं। टारगेट तीन सौ पैंसठ के तीन सौ पैंसठ दिन किसी के भी पूरे नहीं होते। इसलिए मैं बोलती हूँ कि अपना टाइम टेबल ज़्यादा रिजिड नहीं बनाना है, डिसिप्लिन में रहना है। डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है। मोटिवेशन भी कहीं ना कहीं डिसिप्लिन से ही आएगा। अगर आप डिसिप्लिन हो अपनी लाइफ में तो आप Motivate जरूर रहोगे, और वो भी खुद से Motivate रहोगे, आपको कहीं बाहर मोटिवेशन ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन डिसिप्लिन का मतलब ये नहीं होता कि आपको चार से पाँच तक ये सब्जेक्ट पढ़ना है तो पढ़ना ही है, और फिर चार से पाँच के बीच में आप वो सब्जेक्ट नहीं पढ़ पाए, आपको छः सात बज गए, तो आपका पूरा दिन खराब हो जाता है कि भैया ये सब्जेक्ट का तो मेरा फोर टू फाइव का टाइम था और मैं कर ही नहीं पाया, अभी तो सेवन एट या नाइन जितना भी बच चुका है अभी मैं ये सब्जेक्ट नहीं कर सकता। तो मन में वो नेगेटिव भावना कहीं ना कहीं आ जाती है। आप एक स्टूडेंट लाइफ में हैं तो भले ही आप रिजिड टाइम टेबल कहीं ना कहीं कंप्लीट फॉलो कर पाओ लाइक नाइन्टी परसेंट, क्योंकि हंड्रेड परसेंट तो आप भी नहीं कर पाओगे। लेकिन जो भी मैरिड लाइफ में आ जाते हैं, वो चाहे लेडी हो चाहे जेंट्स हो, कोई भी हो, लेकिन वो पूरा हंड्रेड परसेंट अपना जो टाइम टेबल है वो रिजिडली फॉलो बिल्कुल भी नहीं कर सकते। तो हमें ना कहीं ना कहीं मन में ये रखना है कि ठीक है, ये प्रिपरेशन बहुत लंबे टाइम तक चलने वाली है, हमें अपने आप को इस तरीके से नहीं ढाल देना है कि हम बिल्कुल ही सोसाइटी से कट ऑफ कर लें, हर चीज़ से कट ऑफ कर लें और एक कमरे में खुद को बंद कर लें। नहीं, वो कमरे में बंद करने वाला टाइम भी आएगा, मेरे साथ भी आया है, सबके साथ आता है। लेकिन जब जब एग्जाम बिल्कुल पास में होता है उस टाइम तो आपके लिए पढ़ाई करना 12 घंटे भी कम पड़ जाता है सीरियसली। उस टाइम बस यही एक रूटीन होता है पागलों की तरह कि नहाने का भी अता पता नहीं, खाने का अता पता नहीं, बस हमें अपने रिवीजन पे फोकस करना होता है, बहुत सारे टेस्ट देने होते हैं और जिससे हमारी रिवीजन होती रहे और हमें हमारी गलतियों का पता लगता रहे ताकि हम वो गलतियाँ एग्जाम में ना करें। तो एक रिजिड वाला टाइम भी आता है जिसमें हमें झोंक देना होता है खुद को। लेकिन जब आपकी एग्जाम को एक डेढ़ साल बचा हो और आपको एक लंबी रेस जीतनी हो तो उसके लिए आपको मतलब डेली के बारह पंद्रह घंटे पढ़ने की या खुद को आपको चाहे चार घंटे में मिलते हैं तो किसी दिन आप एक घंटा भी पढ़ लोगे ना, उन तीन घंटों में आप एंजॉय कर लोगे तो ट्रस्ट में कभी महीने में आप ऐसा करके देखना और फिर आपको ना ये लगेगा कि ठीक है, ये तैयारी भी कितनी एंजॉयमेंट के साथ की जा सकती है। आपने अपनी पढ़ाई वाले दिनों के दौरान अगर आपका पेपर नज़दीक नहीं है, अगर पेपर नज़दीक है तो आप पे ये चीज़ें बिल्कुल भी एप्लीकेबल नहीं होंगी। फिर आपका रूटीन 12 से 14 घंटे पढ़ाई का होना ही चाहिए और यूपीएससी के लिए तो स्पेसिफिकली मैं बोलूँगी हाँ बिल्कुल। लेकिन अगर आपका पेपर दूर है तो आप ऐसे ऐसे छोटे छोटे पर्क्स खुद के लिए दे के देखना, आपको ना अपने मन को थोड़ा सा एंजॉयमेंट करने देना है ताकि इसको फील होता रहे कि ठीक है भैया, हम हमें इतनी मतलब बेकार जीवन भी नहीं जी रहे हैं, हम बहुत अच्छा जीवन जी रहे हैं। और किसी ने हमें लिखा था कि पूरा दिन ना मतलब खुद के लिए सोचते तो हैं लेकिन कहीं ना कहीं लगता है कि जीवन ऐसे बेकार ही है। अगर आप जब खुद के आत्मसम्मान के लिए जीने लग जाते हो ना, वो जीवन कभी भी बेकार नहीं होता। आप बिजी हो सकते हो, बिजी होने का मतलब जीवन बेकार होना बिल्कुल भी नहीं होता। आप अगर अपने सपने पूरे कर रहे हो, अपनों के सपने पूरे कर रहे हो, सब कुछ कर पा रहे हो आप जीवन में, और वो भी अच्छी चीजें, बुरी चीजें नहीं, तो आपका जीवन बेकार हो ही नहीं सकता। कई बार ना इंसान को लगता है कि वो बहुत बिजी लाइफ है उसकी तो उसका जीवन बेकार है। नहीं, बिजी लाइफ होना बिल्कुल भी जीवन बेकार होना नहीं होता। हाँ, ये हो सकता है कि आपका सपना कुछ और था और आप लाइफ कुछ और जी रहे हो, आपने लाइफ सोची कुछ और थी और आपको वो लाइफ आप दे नहीं पा रहे हो खुद को और कुछ और ही जिंदगी जिए जा रहे हो, तब हो सकता है जीना बेकार। लेकिन बिजी होने का मतलब जीना बेकार बिल्कुल भी नहीं होता है।